विश्वास सारंग जी हमारे साथ हैं। सर, आज एक नवाचार शुरू हुआ है मध्य प्रदेश में कि मुख्यमंत्री जी चाय पे चर्चा करेंगे और पहली शुरुआत आपसे हुई है।
मुझे बहुत प्रसन्नता है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज मुझे चाय पर चर्चा के लिए बुलाया था। अलग अलग विषयों पर हमने बातचीत की और मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद इसलिए देता हूँ कि उन्होंने आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बनाने का जो सपना है उसको साकार करने के लिए पहल की है। आज हमने मेडिकल एजुकेशन विभाग के विभिन्न विषयों पर चर्चा की और उसमें ये निश्चित किया है कि हम मध्य प्रदेश में गुणवत्तापूर्ण डॉक्टर्स के निर्माण के लिए जो कुछ करना है वो करेंगे। हमारे मेडिकल कॉलेज की गुणवत्ता सुधरे और उसको इस बात से जोड़ा जाए कि जो जो हमारे नेशनल मेडिकल कमीशन की जो रिकमेंडेशन है, जो नए कोर्सेज हैं, उसको हम मध्य प्रदेश में शुरू करेंगे, चाहे वो क्लिनिकल मेडिसिन की बात हो, चाहे हॉस्पिटल मैनेजमेंट की बात हो या इन्फेक्शियस डिजीज़ की बात हो, इन सबको लेकर हम मध्य प्रदेश में काम करेंगे। और क्योंकि मेडिकल एजुकेशन में छात्रों का, डॉक्टरों का निर्माण के लिए बहुत बड़ा एस्पेक्ट है, वहाँ से संबद्ध अस्पतालों की गुणवत्ता का, क्योंकि उन उन हॉस्पिटल से जहाँ गरीब मरीजों का इलाज होता है तो उसके साथ साथ डॉक्टर्स को भी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बहुत अच्छे से मिलती है। तो उसके लिए हमारे हॉस्पिटल का संचालन अच्छा हो तो देश में पहली बार हम मेडिकल एजुकेशन विभाग की ओर से ईज ऑफ मेडिकल सर्विसेज को लॉन्च कर रहे हैं, जिसमें हमारे पंद्रह आयाम होंगे और उसके माध्यम से हम हॉस्पिटल का संचालन करेंगे। मध्य प्रदेश का मेडिकल एजुकेशन विभाग गुणवत्तापूर्ण हो, सुचारू चले, ये हम सबका लक्ष्य है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसीलिए हमें यहाँ बुलाया था।
सर, कई बार जब अकेले में बातचीत होती है तो कई बातें भी हम अपनी से रख सकते हैं, जैसे कि विभाग में बजट की कोई कमी तो नहीं है, अधिकारियों के लेकर।
देखिए देखिए जब कप्तान बात करता है और कप्तान के सामने कोई बात की सहमति हो जाती है तो फिर फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है सैनिक को। तो हम तो सेनापति हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में काम कर रहे हैं, बजट की कोई कमी नहीं है। जो मुख्यमंत्री कोरोना काल में भी बयासी हजार करोड़ रुपए जनता में बांट सकता है, गरीब जनता में, किसानों में बांट सकता है, उस प्रदेश के मुख्यमंत्री के बारे में हमें ये विचार नहीं करना चाहिए कि बजट कहाँ से आएगा। ये कांग्रेस की सरकार नहीं है जिसको मुख्यमंत्री निवास में काम कराने के लिए तो पैसे मिल जाते थे, आईफा अवार्ड आयोजित करने के लिए तो कमलनाथ जी को पैसे मिल जाते थे, पर जब किसी गरीब की योजना की बात होती थी तो वो कहते थे खजाना खाली है। अब खजाने में पैसा कहाँ से आ गया? देखिए, अच्छी नीति के लिए अच्छी नीयत की जरूरत होती है और शिवराज सिंह चौहान जी की नीयत अच्छी है, इसलिए हर नीति कारगर होगी।
जी, तो नीति की जगह नीयत महत्वपूर्ण होनी चाहिए। और ये एक विश्वास सारंग जी का कहना है कि नए कोर्सेज शुरू किए जाएंगे मेडिकल एजुकेशन में। उनका ये भी कहना है कि हर जिले में जो कॉलेज बनाए जाने के प्रस्ताव है उस पर भी चर्चा हुई है। तो बजट की कहीं कमी नहीं आने दी जाएगी, कोरोना काल में भी बजट की कमी नहीं आने दी जाएगी और नहीं आने दी गई थी, तो आगे भी निश्चित रूप से इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि बजट की कोई कमी ना आए।
हम्म।
जी।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद जुगल तमाम जानकारी हमसे साझा करने के लिए। तो बता दें कि चाय पर चर्चा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की है। वन टू वन चर्चा मध्य प्रदेश के विकास के लिए की मंत्री विश्वास सारंग से उन्होंने आज चर्चा की है। तो शुरुआत चर्चा की मंत्री विश्वास सारंग से हुई है।